गाइस आज मैं आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही tasty recipe. गाइस इसको बनाना है बहुत ही सिंपल और बहुत ही झटपट बनने वाली रेसिपी लेकर आई हूँ गाइस आज मैं आप सभी के लिए। Hello everyone, welcome back to my channel cook with JK. आज मैं शेयर कर रही हूँ आप सभी के साथ aloo Toast की रेसिपी। गाइस आलू को ना ही हम फ्राई करेंगे, सिंपल हम मसाले डालेंगे और मसाला रेडी कर लेंगे। तो गाइस इसको बनाना है बहुत ही इजी सिंपल, आप सभी ट्राई कर सकते हैं इस रेसिपी को। गाइस बहुत टेस्टी भी बनता है। गाइस अगर आप सभी मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। चलिए गाइस स्टार्ट कर लेते हैं अपनी रेसिपी को। गाइस मैंने सबसे पहले बॉइल्ड आलू ले लिया है, उसको मैंने मैश भी कर लिया है। इसमें हम टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल रहे हैं, थोड़ा सा चाट मसाला डालेंगे, रेड चिली पाउडर, थोड़ा सा ब्लैक पेपर और ऑरिगेनो मैं डाल रही हूँ इसमें, जिससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। थोड़ा सा गरम मसाला भी ऐड करेंगे और इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गाइज इसको हमें नहीं भूनना है, बस इसको ऐसे ही मैश करेंगे और म-, हमारा मसाला जो है एकदम टेस्टी रेडी हो गया है। गाइस अब मैंने दो ब्रेड के स्लाइस ले लिए हैं। गाइस अब हम इस पे थोड़ा सा बटर स्प्रेड करेंगे ताकि हमारी जो सॉसेज है अच्छे से स्प्रेड हो सके। अब इसमें हम शेजवान चटनी डाल रहे हैं या फिर आप कोई भी सॉस डाल सकते हैं जो आपको पसंद हो। और थोड़ा सा मैं ग्रीन चिली सॉस डाल रही हूँ, आप हरी चटनी भी डाल सकते हैं। और गाइस इस स्लाइस पे तो लग गया है, अब हम दूसरी स्लाइस पे भी लगा लेंगे, अच्छे से स्प्रेड कर लेते हैं। ग्रीन चटनी भी लगा लेंगे। गाइस अगर आप सभी को मेरी ग्रीन चटनी की रेसिपी देखनी है तो आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं। गाइस अब हम इस पे आलू डाल लेंगे, खूब सारा आलू लगाएँगे इस पे गाइस, क्योंकि ना ही हमने इसमें ऑयल से कुछ इसको फ्राई किया है, बहुत ही हेल्दी भी है ये। तो आप सभी ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करना। गाइस अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे आलू को ब्रेड पे, दोनों ही स्लाइसेस पे हम अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे आलू को। गाइस हमने आलू जो है वो स्प्रेड कर लिया है अच्छे से, देखिए। अब इसको हम टोस्ट कर लेते हैं। गाइस पैन ले लेंगे, अब इस पे बटर लगा लेंगे। गाइस आप घी भी लगा सकते हैं और अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे पूरे पैन पर। और गाइस आलू की साइड से हम पैन पे रखेंगे और इसको क्रिस्पी होने तक अच्छे से टोस्ट कर लेंगे। गाइस इसको मैं टर्न कर लूँगी अब, और बैक साइड से भी हम अच्छे से इसको क्रिस्पी बनाएँगे। देखिए गाइस कलर कितना अच्छा आ रहा है हमारे ब्रेड का। दोबारा से टर्न कर लेंगे इसको। देखिए गाइस गाइस इसको अब उतार लेंगे क्योंकि ये क्रिस्पी हो चुका है। अब दूसरा भी ब्रेड का स्लाइस ऐसे ही टोस्ट करेंगे, थोड़ा सा बटर और उसके बाद आलू की साइड से रख लेंगे और उसको टोस्ट करेंगे अलट पलट कर। देखिए गाइस, मैं टर्न कर रही हूँ। देखिए आलू कितना क्रिस्पी हो रहा है। अच्छे से टर्न करते हुए टोस्ट कर लेंगे। देखिए गाइस, मैंने इसको भी टोस्ट कर लिया है। देखिए गाइस, कितना टेम्पटिंग लग रहा है। अब इसको हम कट कर लेंगे अच्छे से। देखिए गाइस, मैंने कट भी कर लिया है इसको। देखिए कितना टेस्टी लग रहा है ये, खाने में उससे भी ज़्यादा टेस्टी है। गाइस, मैंने दूसरे स्लाइस को भी कट कर लिया है और टोस्ट हमारा बनकर रेडी हो चुका है। मैं आपको इसको सर्व करके दिखाती हूँ। देखिए गाइस, मैंने एक प्लेट ले लिया है। अब मैं उसको उस पर सर्व करके दिखा रही हूँ आपको। गाइस, आप सभी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और सॉस भी ले लिया है मैंने, थोड़ा सा मेयोनीज और थोड़ा सा रेड चिली सॉस मिक्स कर लिया है मैंने। इसके साथ बहुत टेस्टी लगता है। और थोड़े से सेव मैं इस पर डाल रही हूँ ताकि ये बहुत सुंदर लगे और खाने में तो टेस्टी है ही गाइस। गाइस, इसको बनाना है बहुत सिंपल, आप सभी ज़रूर ट्राई कीजिए इस रेसिपी को। और गाइस, अगर आप सभी को पसंद आए तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि कैसी रेसिपी बनी है आप सभी की। गाइस, इसको ग्रीन चटनी के साथ भी सर्व कीजिए, केचप के साथ सर्व कीजिए और इन्जॉय कीजिए। Guys, if you like my recipe, drop a like, leave a comment and press the bell icon for the latest update. Try this recipe, it is very delicious. Thanks for watching guys. Cook with JK.